हंटर पिजिन ट्राप तीन कबूतर एक जंगल में थे, एक बड़े इसे पेड़ पर रहते थे, और एक खरगोश उसी पेड़ के नीचे रहता था कबूतरों और खरगोश में बहुत अच्छी दोस्ती थी दिन के सबे कबूतर भोजन और पानी की तलाश में जंगल में उड़ान भरते थे हर दिन रात होने से पहले वे वापस घौसले में लौट आते थे उन तीन कबूतरों में से एक बहुत बुद्धी मान था एक शिकारी था जो हर रोज जंगल में आकर बस शिकार करता था एक दिन बहुत देर तक वो अपना जाल डाल कर बैठा था लेकिन कोई भी शिकार उसके जाल में आकर फसा ही नहीं कुछ टाइम बात कड़ी धूब हो गए और वो वही जंगल में सो गया हर दिन हमेशा की तरह कबूतरों ने भोजन की तलाश में आसमान में उची उडान भरी अचानक एक कबूतर चिलाया कबूतर ने कहा अरे बस बस नीचे देखो देखो अच्छी मातर में अनाज बिकरा हुआ है चलो चलो उन्हें खाए लेकिन बुद्धिमान कबूतर ने उसे अच्छा विचार नहीं माना उसे संदे हो गया था कि ये पक्षी पकड़ने वाले द्वारा बिचाया गया जाल हो सकता है इस घने जंगल में चावल की इतनी मातरा पाई जा सकती है क्या उसने सोचा उसने उन दोनों कबूतरों को नीचे जाने और चावल खाने से रोकने की बहुत कोशिश की लेकिन उन में से किसी ने उसकी बात नहीं सुनी क्योंकि वो बहुत भूके थे एक अन्य कबूतर ने कहा ए भगवान, हमारा दोस्त हमेशा प्रतियक और हर चीज़ पर शक करता रहता है मैं जा रहा हूँ उसे खाने और उसे खाऊंगा वो दिमान कबूतर नीचे नहीं आया और पास के एक पेड़ की शाखा पर बैठने का फैसला किया तब दोनों कबूतर अनाज खाने के लिए नीचे उतरे और चावल के दाने खाने लगे जल्द ही उन्होंने पाया कि वो कार्डबोर्ड में फस जाने के कारण हिल्ले डुल्ले में असमर्थ थे कुछ तेर बाद जब शिकारी सो कर उठा तो उसने देखा दो हटे कटे कबूतर उसके जाल में फस चुके थे वो बहुत खुश हुआ आह मैं इने बाजार में बेचूंगा और इससे खुब पैसे कमाँगा वही दूर पेड़ पर बैठे बुद्धिमान कबूतर ने शिकारी को कबूतरों के पास आते देखा कबूतर जाल से मुक्त करने की पूरी कोशिश कर रहे थे अब हम क्या करें? हमें क्या करना चाहिए? हम कितनी भी कोशिश कर लें? हम इस जाल से चुटकारा नहीं पासकते वो जोर-जोर से रोने लगे क्रिपया हमें बचाओ, हे दोस्त, बुद्धिमान कबूतर, हम भी इक मागते हैं, हमसे गलती हो गई जो हमने तुम्हारी बात नहीं सुनी, हमें बचाओ दोस्त कबूतर ने अपने प्राडों को जोखे में डाल कर, शिकारी के उपर वार करना शुरू कर दिया कबूतर के प्राहर से, शिकारी को कुछ समझी नहीं आ रहा था, वो परिशान होकर बचने लगा, मगर कबूतर शिकारी को ज़ादा देर तक रोप नहीं पाया, और वो जाल की ओर आ ही गया शिकारी ने कबूतरों को पकड़ लिया, और बोला, अब मैं तुम्हें बाजार में बेचूंगा, और अच्छे पैसे कमाऊंगा इस बीच बुद्धिमान कबूतर अपने दोस्त हिरन और बंदर से मदद मांगने के लिए उड़ गया, और अपने दोस्तों को सब खुछ समझाया, दोनों दोस्तों को एक विचार मिला और इस पर हिरन धीरे धीरे लगाता चलने लगा, शिकारी को ऐसा लगा कि हिरन घायल है, उसके पैर में चोट लगी है, इसलिए वो धीरे धीरे चल रहा है, वो भाग नहीं सकता शिकारी ने जट से कबूतर की जाल को छोड़ दिया, और हिरन की तरफ दोड़ पड़ा, पीछे से बंदर कबूतर के जालों का डबबा लेकर उसे खोल दिया, जिससे कबूतर आजाद होकर उड़ गए, हिरन जो अभी तक धीरे धीरे चल रहा था, जैसे ही उसने देखा कि कबूतर आजाद हो चुके हैं, वो तेजी से दोड़ गया, और बंदर दोड़ कर पेर पचर गया, इस प्रकार तीनों दोस्तों की सूजबूच से कबूतरों की जान पच गए, इससे हमें क्या सीख मिली, आपसी सूजबूच और समझदारी हो, तो किसी भी मुसीबत का साम न किया जा सकता है, अगर आपको हमारी कहारी पसंदाई, तो हमारे चानल को लाइक और सुब्स्क्राइब जरूर कीजेगा, धन्यवाद क्योंकि वो हर बार पास की जील पर जाता, बड़ी मचली को पकरता और आराम से खाता, उसकी लाइफ मजे में कट रही थी, एक दिन अचानक बहुत जोड़दार तूफान आया, और उस तूफान में टाइमन का छोटा सा घर तूट गया, जिससे टाइमन बहुत निराश अब मैं कहां रहूँगा, मेरा घर तूफान में टूट गया, मैं तो अकेला हूँगया, मेरा घर लेकिन तभी उसे मन में खयाल आया, उसने सूचा, चलो, कोई बात नहीं, अगर ये घर टूट गया, तो मैं नया घर बना लेता हूँ, हाँ, ये सही रहेगा और ऐसा सोचकर वो नए घर की तलाश में निकल पड़ा, नए घर की तलाश में अचानक वहाँ एक छोटा सा घर दिखाई दिया, घर को देखकर उसे बहुत खुशी हुई ये तो बहुत सुन्दर है, ये रहा मेरा नया घर, अब मैं यहीं रहूँगा लेकिन उस घर में एक दिक्कत थी, उस घर के बाहर ही तूफान की वज़े से एक पेड गिरा हुआ था, जिससे टाइमन को आने जाने में प्रॉब्लम होती थी टाइमन ने कुछ दिन ऐसे ही काम चलाया, प्रयास किया, फिर इधर उधर नजर दोड़ाई, और सोचने लगा मैं इस पेड को कैसे हटाओ, मैं तो चोटा सा हूँ, पेड तो इतना विशाल है, ये मुझ से तो नहीं होगा, कुछ न कुछ तरकीब लगानी पड़ेगी ये सोचते हुए उसने एक तरकीब लिकाली, उसने देखा, वहाँ से एक घमंडी पेड गुजरा टाइमन ने सोचा, अगर मैं इस भैस को बोलूँगा कि ये बेड अटाओ, तब तो ये बिल्गो नहीं अटाएगा इतना गमंडी जो है, टाइमन देख कर उसे कहता है, अरे मामा, मुझे लगता है कि ये तुमसे ज्यादा बलवान है टाइमन की बात सुनकर भैस क्रोधित हो गया, और वो बहुत गुश से बेया गया, वो चिला कर उससे कहता है, सबसे बलवान मैं हूँ, कौन है जो मुझे से बलवान है ये पेड, जे लगता है कि तुम इसे नहीं हिला पाओगे, लेकिन मैं इस पेड को आसानी से यहां से हटा सकती हूँ टाइमन की बात सुनकर भैस को बहुत हसी आई, उसने कहा, ये चोटा साथ जानवर, इस बड़े से पेड को कैसे हटाएगा लेकिन वो उसकी बातों में आ गया, उसने कहा, ठीक है, हटा कर बताओ टाइमन ने बहुत कुशिश की, पर फेड उससे नहीं हिला, भैस उसकी मूर्खता पर हस रा था फिर भैस को गुस्ता आए, टाइमन ने कहा, मैं तु नहीं उठा पाया, पर मुझे उम्मीद है कि तुम भी नहीं हला पाओगे इस पेड को भैस ने पूरी ताकत लगा कर, उस बड़े से पेड को वहां से हटा दिया टाइमन शाबाशी देते हुए बोला, वा, तुम तो वाकई सबसे बलवान हो अपनी तारीव सुनकर भैस ने अपना सीना चोड़ा किया, टाइमन ने उसकी तारीव की और मनी मन बड़ा खुश हुआ ऐसी और अमेजिंग कहानियों के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले, थांक्यू वेवकूफ शेर एक घणा जंगल था, जंगल कराजा शेर था, शेर के पास एक लोब्री थी, वो हमेशा ही शेर की जूटी तारीव करती रहती थी, एक दिन शेर लोब्री से पूछता है इस जंगल के जानवरों में मेरे बारे में क्या सोच है, सरा मुझे बताओ तो सही क्या बताओ महराज, जंगल के जानवरों को आपका महराज होना बिल्कुल पसंद नहीं, किसी ने भी आपके बारे में कुछ नहीं पूछा इस जंगल के सारे जानवर मुझसे डरते है, मेरा सामना कोई नहीं कर सकता एक काम करो तुम, जाकर सारे जानवरों को बेरे सामने आने के लिए कहो लोम्री जानवरों को बुलाने जाती है उसी जंगल में एक हाती था, जो बहुत ही होशियार था लोम्री हाती से कहती है जंगल के महराज ने आप सब को बुलाया है जिस पर हाती लोम्री से कहता है क्यों बुलाया है? वैसे भी उस काम अकल की तारीफ हम नहीं सुन सकते मुझे क्या पता? आप सब को क्यों बुलाया है? चुप चाप आ जाना, मैं बस ये कहने आई थी ये कहकर लोम्री वहाँ से चली जाती है हाती और बाकी के जानवर शेर के पास हाजर होते हैं फिर शेर उन्च सब से कहता है मैंने पास के जंगल के राजा को हाती पर बैट कर सवारी करते हुए देखा है मैं भी इस हाती पर बैट कर सवारी करूँगा ये सुनकर हाती कहता है बहराज आप अगर मेरे उपर बैठोगे तो आप गिर जाओगे तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरा मजाक उड़ा और मेरे सामने जवाब दो आज मैं सब के सामने कहता हूँ अगर मैं तुम्हारे उपर सवारी करते हुए गिर गया तो मैं ये राजपार छोड़ दूँगा ये सुनकर सारे जानवर खुश हो गए इसके बाद शेर उटकर हाती पर बैठता है हाती के चलते ही शेर नीचे धड़ाम से गिर जाता है और उटकर खड़ा होकर फिर कहता है मैं राजा हूँ मैं राजा और मैं राजा ही रहूँगा, कोई स्तीफा नहीं देने वाला मैं, मैं गिरा हूँ हाथी की गलती की वज़े से जिस पर हाती कहता है ये क्या महराज आप बात से मुकर गए है महराज के कुछ लक्षड होते है बेवकूफ की तरह पेश आना अच्छे महराज का लक्षड नहीं है ये सुनकर लोम्री कहती है अच्छा तो हम एक काम करते हैं बाकी के जानवरों को पूछते हैं जंगल का राजा कौन होगा शेर या ये हाती इसका फैसला बाकी के जानवरी करेंगे जो भी लोग शेर को पसंद करते हैं वो शेर के पास आकर खड़े हो जाए और जो लोग हाती को राजा बनाना चाते हैं वो हाती के पास खड़े हो जाए जंगल के सारे जानवर हाती के पास जाकर खड़े हो गए बिचारा शेर शर्मिन्दा होकर जंगल छोड़कर चला गया अगर राजा बनना है तो कुछ होशियारी भी जरूरी है अच्छी लगी ना कहानी तो जल्दी से हमारी इस वीडियो को लाइक करें और शेर करें और ऐसी और कहानिया देखने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें